हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? उम्मीद है कि आप मैथ को एंजॉय कर रहे हैं। इससे पहले वाली क्लास में हमने बात की थी sylow first theorem के बारे में। हमने क्या पढ़ा था आप देख सकते हैं इससे पहले वाली वीडियो हमारी लास्ट क्लास में। और यदि बात थोड़ा सा रिवाइज करें, हमने sylow first theorem जब हमने पढ़ी थी हमारे पास, हमने बात की थी तीनों थ्योरम की स्टेटमेंट के बारे में कि sylow first theorem हमें क्या डिफाइन करती है। Sylow first theorem basically definition हमारे पास सिलो पी सब ग्रुप की। हमने कहा था कि हमारे पास यदि पी कोई प्राइम नंबर होता है और पी की कोई भी पावर हमारे पास किसी भी ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करती है तो उस ग्रुप का एक सब ग्रुप मिलता है जिसका ऑर्डर पी की पावर एम होता है। और हमने इसी का नाम दिया सिलो पी सब ग्रुप, हमने इसका नाम दिया था। इसका डिटेल प्रूफ हम लास्ट क्लास में आप सभी साथ कर चुके हैं कि हमने जो केस बनाए थे, दो केस हम डिस्कस किए थे कि यदि कोई प्रॉपर सब ग्रुप ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करता है तो भी हमारे पास ऐसा था, और यदि प्रॉपर सब ग्रुप जी का हमारे पास डिवाइड नहीं करता तो भी हमारे पास ऐसा ही कुछ केस बनता है। तो इसी के बाद हम आज बात करने वाले हैं sylow second theorem, जो आज की हमारी क्लास को टॉपिक करने वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और सिलो जो सेकंड थ्योरम आज हम पढ़ने जा रहे हैं, इससे पहले कुछ बेसिक कंसेप्ट जो आप ग्रेजुएशन में पढ़ चुके हैं, लाइक कोसेट क्या होता है, आज हम उसी का एडवांस वर्जन डबल कोसेट के बारे में पढ़ने वाले हैं। डबल कोसेट के जो रिजल्ट है आज उनको हम अप्लाई करने वाले हैं। तो आइए बहुत ही खूबसूरती से पढ़ने वाले हैं। आज की जो सबसे पहला रिजल्ट आता है डेट इज बेसिक कोसेट क्या होता है। कोसेट के बाद हम बात करेंगे डबल कोसेट क्या होता है, और एक रिलेशन हम एस्टेब्लिश करेंगे ऑर्डर ऑफ सब ग्रुप एंड ग्रुप के बारे में with the help of double coset concept क्या हो सकता है। तो आइए बात करते हैं हमारे पास डबल कोसेट क्या होता है। डबल कोसेट से पहले एक वर्ड हमने बात की, कोसेट क्या होता है। जी हाँ, आपने ग्रेजुएशन में पढ़ा होगा कोसेट क्या होता है। कोसेट बेसिकली क्या होता है, आपको थोड़ा ध्यान करें, यदि कोई जी ग्रुप होता है, एच कोई सब ग्रुप होता है, तो हम ग्रुप के एलिमेंट को सब ग्रुप से मल्टीप्लाई करते थे लेफ्ट और right, depending upon the multiplication. Left we say it left coset and multiply the element of group to the right side of the sub group, then it will say right coset. जैसे कि आप जानते हैं यदि कोई जी हमारे पास ग्रुप होता है हमारे पास, और हमने कहा था कि एच यदि कोई सब ग्रुप होता है हमारे पास, एच कोई हमारे पास क्या होता है सब ग्रुप होता है हमारे पास, और ए कोई एलिमेंट होता है ग्रुप जी से, हमने कहा था कि जो ए एच था, जो क्लास बनती थी A H, that was like, यदि हम बात करें एच के हमारे पास सब ग्रुप एलिमेंट मान लो क्या है H one H two and so on H N element हमारे पास सब ग्रुप में होते हैं। तो जो क्लास बनती थी like A H one A H two and so on A H N, that is the right left coset, क्योंकि हमने ग्रुप के एलिमेंट को लेफ्ट मल्टीप्लाई किया, इट इज से लेफ्ट कोसेट हम बोलते हैं इसको। और यदि जो फैमिली बनती थी क्या हमारे पास एच इंटू ए टाइप की, that is called right coset. क्या होता था हमारे पास, दैट विल बी क्या थी H one A H two A and so on H N A. It was the right coset जो आप पढ़ चुके हैं ग्रेजुएशन में, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था जो था that is called right coset. आप पढ़ भी चुके हैं इसके बारे में। आज हम बात करने वाले sylow second theorem. Sylow second theorem basically हमारे पास एक रिजल्ट है जो डबल कोसेट पे बेस्ड है। तो डबल कोसेट की जब हम बात करेंगे उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि कोसेट क्या होता है। कोसेट में बेसिकली क्या था हमारे पास, एक ग्रुप था, ग्रुप का एक सब ग्रुप था, ग्रुप का एलिमेंट हमने लिया था, हमने ग्रुप के एलिमेंट को पूरे सब ग्रुप से मल्टीप्लाई किया था, then we get a coset, left coset और right coset depending upon the multiplication. इसी तरह आज हम बात कर रहे हैं डबल कोसेट, जो आज का टॉपिक हमारा that was totally related to coset, इसलिए हमने इसको थोड़ा सा डिस्कस किया। अब हम बात करेंगे डबल कोसेट क्या होता है। जैसा कि हमने बात की कोसेट में क्या था, एक ग्रुप का एक सब ग्रुप था, तो यहाँ पे डबल है तो दो सब ग्रुप लेके चलेंगे इसी ग्रुप के, then we will define the coset, double coset. तो हमने कहा कि लेट, हमने क्या करना है, एच और के दो सब ग्रुप हैं, H and K are two sub group of G, दो सब ग्रुप हैं किसके, ग्रुप जी के, ऑफ जी, जी क्या ग्रुप है, एच और के दो सब ग्रुप हैं जी के, मतलब कि एच और के क्या हमारे पास, के के जी के सब ग्रुप हमारे पास प्रॉपर हमारे पास। हमने कहा कि हमारे पास एक दो एलिमेंट ले लेंगे ग्रुप के, हमारे पास let A and B are two element from G, कह सकते हैं कि हमारे पास क्या सकते हैं, ए और बी दो एलिमेंट किसके एलिमेंट है, जी के एलिमेंट है। यहाँ पे दो एलिमेंट लेंगे और दो हमारे पास लेंगे सबसेट, सब सब ग्रुप लेंगे। हमने कहा कि ए एक रिलेशन डिफाइन कर लेते हैं हमारे पास, define a relation, define a relation, हमने डिफाइन किया रिलेशन हमारे पास लाइक दिस, ठीक है जी। इसका मतलब क्या होगा हमारे पास, यदि दो एलिमेंट कहते हैं ए रिलेशन टू बी होगा, इसका मतलब क्या होगा, इट मीन्स क्या होगा हमारे पास, इट मीन्स कोई एच मिलेगा एच के अंदर, कोई के मिलेगा हमारे पास कैपिटल के के अंदर, सच डैट क्या होगा हमारे पास, सच डैट क्या होगा, ए इक्वल टू क्या होगा, एच बी के, इसको थोड़ा सा शॉर्ट में के इस तरह से देंगे, तो it will be like this. A relation to B क्या होगा हमारे पास, यदि ए रिलेशन टू बी है तो एच सब ग्रुप के अंदर कोई स्मॉल एच मिलेगा, के सब ग्रुप के अंदर स्मॉल के मिलेगा, सच डैट की ए इक्वल टू क्या होगा, एच बी के स्मॉल में हमारे पास होगा। एंड हम कह सकते हैं हमारे पास जो रिलेशन हमारे पास ये वाला रिलेशन था हमारे पास, इट इज, ये जो रिलेशन था हमारे पास इट इज इक्विवेलेंस रिलेशन। आप प्रूव कर सकते हैं तीनों प्रॉपर्टी इक्विवेलेंस रिलेशन की। जैसे कि आप जानते हैं इक्विवेलेंस रिलेशन क्या होता है, symmetric, transitive and reflexive property को सेटिस्फाई करता है। तो ये हमारे पास एक इक्विवेलेंस रिलेशन बनता है। इक्विवेलेंस क्लास भी बना सकते हैं हमारे पास, इक्विवेलेंस क्लास बनेगा तो हमारे पास क्या होगा, यदि बात करें क्लास ऑफ ए क्या होगी हमारे पास, इट विल बी वो एलिमेंट आएंगे ग्रुप जी के जो क्या होंगे हमारे पास ए से रिलेशन रखेंगे हमारे पास, ए रिलेटेड टू एक्स हमारे पास एलिमेंट होंगे, वो इक्विवेलेंस क्लास ऑफ ए में होंगे हमारे पास। इट मीन्स ये किसके इक्वल होंगे हमारे पास, it will be like H A K for every H belong to H and small K belong to capital K के लिए होंगे हमारे पास। और जो इसे बोलेंगे हमारे पास एच ए के, इसे क्या बोल देंगे, it is called double coset. इसे क्या बोल देंगे, it is called double coset. इसे क्या बोल देंगे, डबल कोसेट। डबल कोसेट क्या होता है हमारे पास, हमने डिफाइन किया with the help of two sub group of G and two element of the group G, हमने बात की। अब हम बात करें हमारे पास it is the double coset of H and K in G. इसे क्या बोलते हैं, double coset of H and K in G. हमारे पास एच और के दो सब ग्रुप थे जी के, तो इससे डबल कोसेट बोलेंगे एच और के का कि इसके अंदर ग्रुप जी के लिए हमारे पास बात करेंगे। इसी के ऊपर दो तीन छोटे छोटे रिजल्ट हैं जो sylow second theorem में आज हम बात करने वाले हैं, यूज करने वाले हैं। जैसा कि हमने बात की थी हमारे पास sylow second theorem क्या कहती है हमारे पास, यानी टू सिलो पी सब ग्रुप हमेशा कंजुगेट होते हैं हमारे पास। ये रिजल्ट आप डिस्कस कर चुके हैं, आज इसको हम प्रूव करने वाले हैं आप सभी के साथ। तो उससे पहले एक छोटा रिजल्ट आता है डबल कोसेट पे हमारे पास, आप कर भी सकते हैं प्रूव। ग्रुप क्या होता है हमारे पास, जो ग्रुप होता है हमारे पास that is the union of double coset. आप इसको प्रूव भी कर सकते हैं, ये हमारे पास रिजल्ट है। और इसी पर छोटे छोटे दो रिजल्ट और हैं जो उनको यूज करने वाले हैं विद द हेल्प ऑफ, यदि एक मैपिंग डिफाइन कर ले हमारे पास कहां से कहां तक, डबल कोसेट से लेके हमारे पास एच ए के ए इनवर्स तक, तो ये मैपिंग वेल डिफाइंड ही बनती है, आप प्रूव कर सकते हैं। दो एलिमेंट लेंगे डोमेन के, उनकी इमेज आप दिखा देंगे, वन वन दिखा देंगे, ऑन टू दिखा देंगे। तो with the help of this result यदि ये मैपिंग हमारे पास वेल डिफाइंड होगी, ये तो बेसिक रिजल्ट हम यूज करने वाले हैं, इनको बता रहे हैं थोड़ा सा। वन वन भी होगी, आप प्रूव कर सकते हैं आसानी से, ऑन टू भी होगी। तो हमारे पास इससे रिजल्ट आएगा हमारे पास कि ऑर्डर ऑफ हमारे पास जो डबल कोसेट होगा, order of H A K will be equal to क्या होगा, order of H A K A inverse equal होगा। और इसी को होते हैं order of H multiply order of K divided by order of H intersection A K inverse के हमारे पास इक्वल होगा। ये जो रिजल्ट है हम यूज करने वाले हैं sylow second theorem में बहुत ही आसानी से कि order of double coset will be equal to क्या होता है, order of H multiply order of K divided by their intersection, order of H intersection A K inverse के इक्वल होता है। और इसी पे छोटा सा रिजल्ट हमारे पास जो होता है, जो यदि जी फाइनाइट ग्रुप होता है, इफ जी हमारे पास क्या हो, इज एनी फाइनाइट ग्रुप, यदि जी हमारे पास कोई फाइनाइट ग्रुप होता है तो हमारे पास क्या होता है कि जो ऑर्डर ऑफ जी क्या होता है हमारे पास, that is the summation of element of double coset हमारे पास होता है। जो ऑर्डर ऑफ जी होता है हमारे पास दैट इज लाइक दिस होता है हमारे पास। और हमने अभी कहा था हमारे पास दैट इज लाइक क्या होता है, order of H ठीक है जी, ये हमारे पास होता है। एंड ये क्या होगा, order of H, order of K, और हमने अभी कहा था कि इनका इंटरसेक्शन होता है हमारे पास, क्या होता है, H intersection A K inverse के इक्वल होता है। ठीक है जी, एक ही बात हमारे पास, ये रिजल्ट भी होता है। और इसी को यदि बात करें हमारे पास, इसी को एक तरीके से होता है हमारे पास, यदि बात करें इसको लिख सकते हैं order of H order of A K A inverse by में simple order of H intersection A K A inverse, एक ही बात है हमारे पास, क्योंकि ऑर्डर ऑफ के और order of A K inverse भी इक्वल होता है, इसलिए हमने order of A K inverse को लिख दिया ऑर्डर ऑफ के। ठीक है जी, क्यों लिखा हमने, क्योंकि we know that कि order of K and order of A K A inverse हमारे पास इक्वल होता है। ठीक है जी, तो ये था बेसिक जो हमने अभी यूज करना है sylow second theorem में। तो इसकी हेल्प से हम प्रूव करने वाले हैं sylow second theorem को। तो ये बात करते हैं statement of Sylow's second theorem, जो आज ही क्लास का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा, मेन जो क्लास हमारी sylow second theorem पर बेस्ड रहने वाली है। तो सबसे पहले बात करते हैं statement of Sylow second theorem क्या कहती है। sylow second theorem कहती है हमारे पास कोई भी टू सिलो ग्रुप ले हमारे पास, टू सिलो पी सब ग्रुप ले हमारे पास, किसी भी ग्रुप के, वो कहते हैं कंजुगेट होते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। तो स्टेटमेंट क्या होती है, any two Sylow P sub group, any two Sylow P sub group of any group G, of a finite group, of a finite group G, finite group G are conjugate. क्या होता है हमारे पास, कंजुगेट होते हैं। कंजुगेट का मतलब क्या होता है, अभी हम डिफाइन करने वाले कंजुगेट होते हैं हमारे पास, कैसे होते हैं हमारे पास कंजुगेट इन जी। तो this the statement of Sylow second theorem कि कोई भी दो सिलो पी ग्रुप लेके चले हमारे पास, किसी भी ग्रुप जी के टू सिलो पी सब ग्रुप जो होते हैं हमारे पास, वो हमेशा कंजुगेट होते हैं। और कंजुगेट का मतलब क्या होता है, यदि बात करें हमारे पास, हम कह सकते हैं हमारे पास यदि पी और क्यू हमारे पास कंजुगेट होते हैं, हम क्या कहेंगे हमारे पास, we will say P हमारे पास कंजुगेट है, P is conjugate to Q. कब होगा हमारे पास, यदि क्या हो हमारे पास एक एलिमेंट जी में मिले हमारे पास, यदि कोई भी एलिमेंट जी में मिले हमारे पास, तो पी क्या हो हमारे पास इक्वल टू हो जी क्यू जी इनवर्स के। यदि ऐसा होता है तो हमारे पास क्या बोलेंगे, हमारे पास P and Q are conjugate हमारे पास होता है। तो हमें प्रूव करने की कोई भी दो सिलो पी सब ग्रुप लें किसी भी ग्रुप जी के, वो कंजुगेट होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, हमारे पास लेके चलेंगे दो सिलो पी सब ग्रुप लेके चलेंगे। तो प्रूफ के लिए बात करते हैं, ये बात करते हैं, इट इज वेरी इजी। यदि आपने अभी तक का जो कंसेप्ट हमने डबल कोसेट के बारे में बात की, तो जो रिजल्ट आपने पढ़े यदि आपको वो क्लियर है, और सिलो की फर्स्ट थ्योरम जो हम प्रूव कर चुके हैं, यदि आपको उसके बारे में क्लैरिटी है तो आप इसको बहुत ही आसान शब्दों में प्रूव कर सकते हैं। तो ये बात करते हैं हमारे पास क्या होता है, let P and Q are two Sylow P sub group, P and Q are two Sylow P sub group of G, P sub group of G, हमने P और Q दो सब ग्रुप ले ली किसके हमारे पास G के, कैसे सिलो P सब ग्रुप, मतलब क्या था सिलो P सब ग्रुप का, यदि P की पावर n order of G को डिवाइड करती है, P की पावर n, अ, जो हमारे पास डिवाइड करती है ऑर्डर ऑफ G को, तो P की power n plus one order of G को डिवाइड नहीं करेगी। लेट कर लेते हैं हमारे पास ऑर्डर ऑफ P क्या हमारे पास डेट इज इक्वल टू मान लिया P की पावर n है और इसी का ऑर्डर हमारे पास क्या ऑर्डर ऑफ Q के इक्वल है। यदि हमारे पास P और Q sylow P सब ग्रुप हमारे पास होते हैं, यदि P और Q हमारे पास सिलो सब ग्रुप होते हैं, ये क्या होता है order of P, order of Q मान लिया P की पावर n है, यदि P की पावर n इनका ऑर्डर है और P और Q दोनों सिलो P सब ग्रुप है, तो क्या होगा P की power n plus one does not divide order of G को नहीं करेगी, क्योंकि P और ये यदि सिलो P सब ग्रुप है तो P की पावर n हाईएस्ट पावर है जो ऑर्डर ऑफ G को डिवाइड करेगी, P की power n plus one does not divide order of G। ये रिजल्ट होता है हमारे पास सिलो P की, जो हमारे पास फर्स्ट थ्योरम कर चुके हैं, sylow first theorem में हमने कहा था यदि P और Q सिलो P सब ग्रुप हैं और P की पावर n तो डिवाइड करेगी ऑर्डर ऑफ G को, बट उससे एक बड़ी पावर कभी भी ऑर्डर ऑफ G को डिवाइड नहीं करेगी। तो P और Q दो सिलो P लो, दो हम सिलो P सब ग्रुप लेके चले हैं, two C, two P S G लेके चले हैं, तो उनका ऑर्डर P की पावर n है, तो P की power n plus one does not divide order of G, ये डेफिनेटली रिजल्ट होता है। अब हमने प्रूव करना है कि हमारे पास दोनों सिलो P सब ग्रुप कंजुगेट होते हैं, हम उल्टा मान लेते हैं, लेट इफ पॉसिबल सपोज हमने मान लिया कि P and Q are not conjugate, are not conjugate. यदि कंजुगेट नहीं है तो क्या होगा हमारे पास, कंजुगेट होता है तो क्या होता है, हमने कहा था P कोई एलिमेंट G में मिलेगा कि P इक्वल टू होगा X G, P, P equal होगा X Q X inverse के इक्वल होगा यदि एलिमेंट X मिलता है तो हम कहेंगे डेट इज, यदि कंजुगेट नहीं है तो क्या होगा हमारे पास, P क्या होगा डज नॉट इक्वल टू होगा हमारे पास G Q G inverse for any G belong to G के लिए। यदि P और G, हमें P और Q प्रूव करना कंजुगेट होंगे, हमने उल्टा मान लिया, सपोज P और Q कंजुगेट नहीं है, यदि P और Q कंजुगेट नहीं तो क्या होगा, एक एलिमेंट ग्रुप G में मिलेगा कि P इक्वल टू नहीं होगा हमारे पास G Q G इनवर्स के। यदि ऐसा नहीं होता है तो अभी हमने आज ही बात की, हमारे पास रिजल्ट होता है हमारे पास कि जो ऑर्डर होता है डबल कोसेट का P एक्स Q का, वो क्या होगा, order of P order of Q order of P order of Q divided by order of P intersection X Q X inverse के इक्वल होता है हमारे पास, आप पढ़ चुके हैं हमारे पास, ठीक है जी। तो ऑर्डर ऑफ पी एक्स के क्या होगा, order of P into order of Q या order of X Q X inverse बोल सकते हैं, divide by order of their intersection P intersection X Q X inverse, एक ही बात है हमारे पास। यदि ऐसा होता है और हम जानते हैं कि हमारे पास ऑल्सो जो ऑर्डर होता है हमारे पास किसका, P intersection X Q X inverse, that is the subset of P होता है हमारे पास। अब मान लेते हैं हमारे पास ऑर्डर ऑफ इसका मान लेते हैं P X P intersection X Q X inverse का ऑर्डर मान लिया हमने, डेट इज पी की power m, where m may be less than equal to n, दो केस लेंगे। हमने कहा कि p intersection x q जो सबसेट बनेगा p का, लेस देन होगा इसका, हमारे पास क्या होगा, p में तो कंटेन होगा ही होगा, दो सबसेट का इंटरसेक्शन तो p में भी होगा और इसमें भी कंटेन होगा, ठीक है जी। हमने मान लिया कि इसका जो ऑर्डर है हमारे पास इंटरसेक्शन का वो मान लिया p की पावर m है, वेयर m क्या less than equal to n कुछ भी हो सकता है, वेयर हमने कहा कि जो m है it may be equal to less than n, एक ही बात है। ऑर्डर ऑफ p क्या था, p की पावर n था, ऑर्डर ऑफ q क्या था, p की पावर n था। हमने मान लिया कि order of p intersection x q x inverse p की पावर m है, m may be equal to n होगा या less than equal to n होगा, एक ही बात हमने मान ली। अब दो केस लेंगे, p इक्वल टू n होगा तो क्या होगा और m लेस देन n होगा तो क्या होगा। तो पहला केस लेके चलेंगे हमारे पास केस वन, केस वन क्या लेंगे हमारे पास, केस वन, यहां से केस वन क्या होगा हमारे पास, इफ m और n बराबर होते हैं, m और n बराबर होंगे तो क्या होगा हमारे पास, इट मीन्स क्या होगा, m और n बराबर का मतलब p intersection x q x inverse p के इक्वल होगा, क्यों दोनों का ऑर्डर सेम आ गया। यदि हमारे पास ऐसा होता है तो क्या होगा हमारे पास, तो order of p, order of q and order of x q x inverse बराबर आ गया। इट मीन्स क्या हुआ, विच इज ए कॉन्ट्राडिक्शन। यहां से क्या है हमारे पास, कॉन्ट्राडिक्शन। कॉन्ट्राडिक्शन क्यों आया हमारे पास, इससे यहां से हमारे पास क्या आया कि जो P है हमारे पास that is equal to x q x inverse equal होता है, it means P and Q are conjugate, और हमने माना था P और Q कंजुगेट नहीं है, इट मींस कॉन्ट्राडिक्शन से हमारे पास यहाँ भी रिजल्ट होल्ड करता है। केस टू क्या लेंगे हमारे पास, केस टू लेंगे हमारे पास, ऐसा नहीं होता हमारे पास। केस टू क्या लेंगे, केस टू कि if m is less than n, ये तो बराबर लेके चले थे, यदि m और n, m छोटा होता है n से तो क्या होगा, यदि m n से छोटा होता है तो क्या होगा। यदि ऑर्डर की बात करें हमारे पास p x q का क्या था हमारे पास, ऑर्डर ऑफ p था, मल्टीप्लाई ऑर्डर ऑफ q था हमारे पास, डिवाइड में क्या था, order of p intersection x q x inverse था। आप बात कर चुके हैं आज ही क्लास में कि ये इसके इक्वल होता था, ठीक है जी, ये था हमारे पास, ठीक है। अब आपने मानना है कि ऑर्डर ऑफ p क्या हमारे पास, डेट वाज p की power n, order of q क्या था, p की power n, order of p intersection x q x inverse माना था m, तो पुट करने वैल्यू क्या होगा, तो order of p x q that will be equal to क्या होगा, p की पावर n था, यहाँ भी p की पावर n था, डिवाइड बाय p की पावर m हो जाएगा। तो इसको ले देंगे p की पावर टू एन ऊपर हो जाएगी n प्लस एन, नीचे माइनस एम हो जाएगी हमारे पास। अब p की power two n minus m को ले देंगे p की power n plus one plus n minus m minus one, ठीक है जी, लिख सकते हैं हमारे पास मैथमेटिकली, क्योंकि n plus n will be two n, m minus था ही हमारे पास वन माइनस वन प्लस कर दिया। इसको देंगे p की power n plus one multiply by p की power n minus m minus one, that was the order of p x q हमारे पास होता है। दैट वाज p की power n plus one into p की power n minus m minus one हमारे पास आया। इट मीन्स क्या हुआ यहाँ से रिजल्ट हमारे पास कि हमारे पास जो order of p x q हमारे पास वो पी एन प्लस वन का सब मल्टीपल हमारे पास आ रहा है हमारे पास। तो हम कह सकते हैं हमारे पास जो हमारे पास ऑर्डर है हमारे पास किसका, Order of P x Q क्या हो गया हमारे पास, it was the multiple of P की power n plus one, is the multiple of P की पावर एन प्लस वन। और आज ही हमने कहा कि हमारे पास जो ऑर्डर ऑफ डबल कोसेट का समेशन ले लें तो हमारे पास वो क्या था, ऑर्डर ऑफ ग्रुप होता है। तो ऑर्डर ऑफ ग्रुप क्या था हमारे पास, आज ही हमने कहा था order of G was equal to किसके इक्वल होता है हमारे पास, ऑर्डर ऑफ जी किसके इक्वल होता है, that was the summation x order of P x Q के इक्वल होता है। Order of P x Q क्या हमारे पास, that was the multiple of P की पावर एन प्लस वन। इसका मतलब यहां से क्या रिजल्ट निकला हमारे पास, it means order of G क्या हमारे पास, that was the multiple of P की power n plus one. It means P की power n plus one divide करती है ऑर्डर ऑफ जी को, which is again a contradiction, which is again a contradiction कि हमारे पास पी और सी, पी और क्यू क्या हमारे पास, पी और सी क्या हमारे पास, that is was the Sylow P sub group. It means हमारे पास क्या होगा, which is a contradiction, P की पावर एन प्लस वन डिवाइड करता है ऑर्डर ऑफ जी को, देयरफॉर क्या होगा, पी क्या होगा हमारे पास विल बी इक्वल टू क्या होगा, G Q G inverse for every G belong to G के लिए हमारे पास होगा, ठीक है। तो it is the, it means P and Q are the conjugate, P and Q क्या होगा हमारे पास, आर कंजुगेट। ये क्या for some G belong to G के लिए, therefore P and Q are हमारे पास क्या होंगे, कंजुगेट होंगे जी के अंदर। तो ये था हमारे पास sylow second theorem कि दो सिलो पी सब हमेशा कंजुगेट होते हैं, बहुत ही आसानी से हमने सीखा। तो एक बार दोबारा रिवाइज करते हैं हमने क्या पढ़ा, थोड़ा सा हमने बेसिक से समझने का प्रयास किया। और एक बहुत ही बड़ी बात सिलो की जो फर्स्ट थ्योरम है बहुत ही इंपॉर्टेंट है यदि हम बात करें sylow second theorem के लिए, तो सिलो की जो फर्स्ट थ्योरम है उसका प्रूफ एक एक स्टेप आप समझें, क्योंकि बहुत सारे जो स्टेप आपको यूज होने वाले हैं सिलो की थर्ड थ्योरम में भी। तो जो सिलो की फर्स्ट थ्योरम है, सेकंड थ्योरम है, these are highly important for the proof of Sylow third theorem. तो जो sylow first theorem है, जो जो स्टेप हमने किए थे वो आप समझें। sylow second theorem तो इट इज वेरी इजी। आइए बात करते हैं, दोबारा रिविजन करते हैं हमने क्या सीखा। हमने थोड़ा सा पहले बात की हमारे पास ग्रेजुएशन कंसेप्ट के बारे में कि कोसेट क्या होता है। जैसा कि आप ग्रेजुएशन पढ़ चुके हैं, कोसेट बेसिकली क्या होता है, हमने कहा था जी कोई ग्रुप होता है, एच कोई सब ग्रुप जी का होता है। तो यदि हम एक एलिमेंट ग्रुप से लेते हैं और उस ग्रुप के एलिमेंट को सब ग्रुप से मल्टीप्लाई करते हैं, लेफ्ट मल्टीप्लाई तो लेफ्ट कोसेट बोलते थे, राइट मल्टीप्लाई ग्रुप के एलिमेंट करते हैं तो राइट कोसेट बोलते थे। That was the concept of coset जो हम पढ़ चुके हैं group theory के अंदर। ग्रेजुएशन में आप सभी ने पढ़ा होगा group theory में कोसेट क्या होता है, ठीक है जी। अब हमने बात की कोसेट के बाद, आज हमने बात की डबल कोसेट के बारे में। तो डबल कोसेट में एक वर्ड था कोसेट, उसको हमने समझा कि एक ग्रुप था, ग्रुप का एक सब ग्रुप लिया, एक ही एलिमेंट लिया हमने ग्रुप का, उसको सब ग्रुप से मल्टीप्लाई किया, then we get a coset. In the टुडे डिस्कशन हमने बात की डबल कोसेट के बारे में। हम समझना चाहते हैं डबल कोसेट क्या होता है। हमने डबल कोसेट के लिए हमने समझना चाहा कि हमारे पास डबल कोसेट से पहले Concept आता है हमारे पास कि डबल कोसेट से पहले कि हम क्या करेंगे, पहले जी लेंगे, जी को ग्रुप लेके चलेंगे। हम यहाँ पे एच और के हमारे पास क्या लेंगे, हमारे पास we will consider H and K are two sub group of G. H और के दो सब ग्रुप लेंगे जी के, क्योंकि डबल कोसेट के बारे में बात करें तो दो सब ग्रुप लेंगे जी के, और दो ही एलिमेंट ग्रुप से लेंगे हमारे पास, ए और बी दो एलिमेंट जी से लेंगे हमारे पास। तो यदि ए और बी एलिमेंट जी के होते हैं, एच और के दो सब ग्रुप जी के होते हैं, तो हम एक रिलेशन डिफाइन करते हैं हमारे पास like this, A relation to B such that यदि एच से एलिमेंट लें कोई एच, के से ले कोई के, तो यदि A equal to H B K type का होता है हमारे पास, एंड यदि ऐसा होता है तो जो इक्विवेलेंस क्लास बनेगी, इसे क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंस क्लास। इसे क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंस क्लास। ये वर्ड हमारे पास एक लिख लें, equivalence class of A. Equivalence class क्या होती है, इक्विवेलेंस क्लास ऑफ ए में वो एलिमेंट आएंगे ग्रुप के जो हमारे पास ए से रिलेटेड होंगे, तो it will like H of A K type के होंगे हमारे पास, जहां पे एच कोई एच से होगा, के कोई के से होगा। हमने कहा कि it will be the double coset, H A K is equal double coset of H and K in G. हमारे पास ये था Concept डबल कोसेट का। डबल कोसेट के बाद हमने बात की वी कैन राइट जो जी होता है हमारे पास, that was the all the union of element from the equivalence class like H of A के डबल कोसेट टाइप का होता है हमारे पास। हमने बात की एक मैपिंग डिफाइन कर लेंगे, यदि हम क्या करें हमारे पास इफ एक मैपिंग डिफाइन कर लें हमारे पास, इफ हम क्या कर लें एक मैपिंग डिफाइन कर लें F H of A K से लेके H of A K A inverse से, this mapping will be well defined. आप प्रूव कर सकते हैं वन वन ऑन टू होगी हमारे पास, तो ऑर्डर भी हमारे पास बराबर होंगे। और यहां से रिजल्ट निकल के आता है हमारे पास कि order of H A K, that means order of double coset will be equal to order of H into order of K divided by order of दोनों का इंटरसेक्शन आएगा H intersection A K inverse. इससे पहले ये रिजल्ट आएगा हमारे पास कि it will be like this कि order of H A K equal to होता है order of H into order of A K inverse divided by their intersection order of H intersection A K inverse. तो हमने कहा कि order of A K inverse order of K बराबर होते हैं, तो हमने लिख दिया कि जो ये वाला रिजल्ट था ऑर्डर ऑफ ए के इनवर्स लिख दिया हमने, दैट विल बी लाइक क्या होगा हमारे पास, इट विल बी लाइक क्या होगा हमारे पास, ऑर्डर ऑफ के के इक्वल होगा। ठीक है जी, हमने यहाँ पुट कर दी। अब हम sylow second theorem में हमारे पास इन Concept को यूज करने वाले हैं। एक Concept और था, हमने कहा कि हमारे पास यदि जी फाइनाइट ग्रुप होता है तो ऑर्डर ऑफ जी क्या होता है, समेशन होता है ऑर्डर ऑफ डबल कोसेट के। तो हमारे पास डबल कोसेट का ऑर्डर क्या था, हमने अभी लिखा था order of H into order of K by में order of H intersection A K inverse. ठीक है जी, ये हम यूज करने वाले हैं ऑर्डर ऑफ जी के लिए Concept के लिए। ठीक है जी, इसके बाद हमने बात की सिलो का जो सेकंड थ्योरम है हमारे पास उसका रिजल्ट, फिर हमने इसको प्रूव किया बहुत ही आसान शब्दों में। हमने कहा कि sylow second theorem कहती है कि दो सिलो पी सब ग्रुप हमेशा कंजुगेट होते हैं, यानी two Sylow P sub group of a group G are always conjugate in G हमारे पास होते हैं। हम जो प्रूव करेंगे उसमें उल्टा मान लेंगे हमारे पास let it is not possible. हमने मान लिया पी और क्यू दो सिलो पी सब ग्रुप हैं किसी ग्रुप जी के, हमने प्रूव करना दोनों कंजुगेट होंगे, लेट इफ पॉसिबल दोनों कंजुगेट नहीं है।
Let P and Q are two Sylow P sub group of G. यदि order of P order of G मान लिया हमने पी की पावर एन है, यदि दोनों सिलो पी सब ग्रुप है और पी की पावर एन का ऑर्डर होता है तो it is the highest power जो ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करेगी। इट मींस पी की power n plus one does not divide order of G हमारे पास नहीं होगा, ये हम कह सकते हैं by the sylow first theorem. ये यदि उल्टा मान लेते हैं हमारे पास, suppose P and Q are not conjugate, यदि पी और क्यू कंजुगेट नहीं होते तो क्या होगा, P will not equal to G Q G inverse for every for any G belong to G के लिए। यदि जी ग्रुप का कोई एलिमेंट लें हमारे पास स्मॉल जी, तो पी और क्यू यदि हमारे पास कंजुगेट नहीं होते हैं तो हमारे पास ये इक्वल नहीं होगा, हमारे पास ये रिजल्ट होता है। यदि कंजुगेट होते तो पी इक्वल टू होता जी क्यू जी इनवर्स के इक्वल होता, यदि हमने माना कंजुगेट नहीं है तो ये इक्वल नहीं होगा। ऑर्डर ऑफ डबल कोसेट हमने बात की थी आज ही, क्या होता है, order of P multiply order of Q divided by order of P intersection X Q inverse. Simple result हम पढ़ चुके हैं। इसके बाद हमने कहा कि जो P intersection X Q X inverse it is a subset of P होगा हमारे पास। और इसका मान लिया ऑर्डर हमने क्या मान लिया, that is equal to P की पावर एम। जो एम है, ऑर्डर ऑफ पी क्या था, पी की पावर एन था, ऑर्डर ऑफ क्यू क्या था, पी की पावर एन था, एन था। तो हमने माना कि order of this type of set it will be equal to P की पावर एम, जहां पर एम एन के इक्वल भी हो सकता है या छोटा रहेगा, एक ही बात है। हमने कहा कि जो एम है that will be less than equal to N होगा, ये एन के इक्वल भी हो सकता है, एन के एन से छोटा भी हो सकता है। तो हमने पहले दो केस लेने, या एम इक्वल टू एन लेंगे या एम लेस देन एन लेंगे। तो पहला केस लिया एम और एन बराबर होते हैं, यदि एम और एन बराबर होते हैं तो ये इक्वल होगा, इट मीन्स दोनों क्या होंगे हमारे पास कंजुगेट होंगे इस गिवन केस के अंदर भी, क्योंकि ऑर्डर सभी का बराबर है तो ये दोनों इक्वल आ गए। तो हमारे पास भी चीजें कॉन्ट्राडिक्शन, क्योंकि दोनों हमने सिलो जो हमारे पास पी सब ग्रुप लिए थे पी और क्यू, हमने माना था कंजुगेट नहीं, यहाँ से हमारे पास कंजुगेट आ रहे हैं, हमारे पास ये रिजल्ट यहाँ से प्रूव होता है। दूसरा रिजल्ट हमने बात की हमारे पास, यदि एम छोटा लेते हैं एन से, यदि एम छोटा लेते हैं एन से तो क्या होगा, यदि एम छोटा एन से तो सिंपल कैलकुलेशन करेंगे क्या होगा, यदि एम छोटा एन लेते हैं तो क्या होगा, ऑर्डर ऑफ डबल कोसेट क्या था, order of P X Q क्या था, that was order of P multiply order of Q divided by their intersection हमारे पास था। और यहाँ पे याद होगा आपको हमने लिखा था कि it will be like order of P order of X Q X inverse type का था हमारे पास, यदि ध्यान करें आप तो ऑर्डर ऑफ पी वही एक ही बात है, ये था हमारे पास, ठीक है। तो हमने क्या लिखा, order of P X Q लिख दिया हमारे पास इस तरह का। अब हमने पी ऑर्डर ऑफ पी क्या माना था, पी के इक्वल माना था, पी की पावर एन के इक्वल। ऑर्डर ऑफ क्यू क्या था हमारे पास, ऑर्डर ऑफ पी क्या था हमारे पास, डेट वाज पी की पावर एन था। ऑर्डर ऑफ क्यू क्या था हमारे पास, डेट वाज पी की पावर एन था हमारे पास। तो हमने पी की पावर एन वैल्यू पुट कर दी, इसकी वैल्यू पी की पावर एन पुट कर दी, और इसका ऑर्डर पी हमने माना था एम था हमारे पास, तो पुट कर दिया पी की पावर एम। अब पी की power n plus N, P की पावर टू एन बन गई हमारे पास, नीचे एम था, ऊपर जाके माइनस कर दिया, तो इसको ले देंगे पी की power two n minus M था, टू एन को लिख दिया एन प्लस एन, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, n plus n minus M था लिख दिया as it is, one plus कर दिया, वन माइनस कर दिया। अब पी की पावर एन प्लस को अलग से लिख दिया हमारे पास, बेस यदि से मतलब पावर को सेपरेट कर सकते हैं, तो हमने वही पी की पावर एन प्लस को लिख दिया हमारे पास, पी की power n minus m minus one जो बच गया लिख दिया।
अब यहाँ से क्या है, order of P X Q, order of double coset was equal to क्या है, मल्टीपल ऑफ पी की पावर एन प्लस वन का मल्टीप्लाई, क्योंकि ये क्या है, कुछ मल्टीप्लाई है हमारे पास, तो order of double coset was equal to multiple of P की पावर एन प्लस वन हमारे पास आता है। तो और आज ही हमने बात की थी कि ऑर्डर ऑफ जी क्या होता है हमारे पास, that was the summation of the order of double coset, हमने आज ही बात की थी। एंड हमने अभी कहा कि ऑर्डर ऑफ डबल कोसेट जो था, ऑर्डर ऑफ डबल कोसेट था was the multiple of P की पावर एन प्लस वन। हमने कहा कि it was the multiple of sum power of P की पावर एन प्लस वन। अब ऑर्डर ऑफ जी क्या है, पी की पावर एन प्लस वन का कुछ मल्टीपल है, तो इट मीन्स क्या हुआ, पी की power n plus one divide करेगा ऑर्डर ऑफ जी को, which is again a contradiction, क्योंकि पी, जो पी की पावर एन था हमारे पास, that was the order of Sylow P subgroup. It means P की power n will be highest power of any subgroup that divide order of G. अब यहां से हम कह रहे हैं कि हमारे पास P की पावर n प्लस वन भी ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करती है, that was again a contradiction because P and Q are the Sylow P subgroup. It means P and Q having the order highest order P की power n that will divide order of G. It means P की पावर n प्लस वन डिवाइड करता है ऑर्डर ऑफ G को, it means P and Q are not the Sylow P subgroup. यदि P और Q Sylow P subgroup नहीं थे, that was again a contradiction, क्योंकि हम लेके ही चलें कि P और Q हमारे पास सिलो P सबग्रुप होते हैं, it means which is a contradiction. It means हमने जो माना था हमारे पास P और Q हमारे पास दो सिलो P सबग्रुप हैं, वो कंजुगेट नहीं है, इट मींस वो कंजुगेट होंगे। It means P will be equal to क्या होगा, X G X Q G inverse equal होगा। It means P and Q are cycle जो हमारे पास क्या कंजुगेट होंगे G के अंदर। हम इसलिए क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि always any two Sylow P subgroup are always conjugate. हमारे पास दो सिलो पी सबग्रुप हमेशा क्या होंगे, कंजुगेट होंगे। ये रिजल्ट हम कंक्लूड कर सकते हैं। That was the theorem of Sylow second and with proof हमने बात की कि टू सिलो पी सबग्रुप किसी भी ग्रुप के हमारे पास कंजुगेट होते हैं। That was the most important result concluded by the Sylow second theorem. Practice कर लिख के देखें और आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी रिजल्ट के रिगार्डिंग कैसे किया, क्यों किया, आप पूछ सकते हैं। एंड जो प्रूफ है हमने आपको जो क्लास में अभी हमने आपको प्रूफ किया, ये जो हैंड रिटन प्रूफ है ये भी आपको अपलोड कर दिया जाएगा, ताकि आप इसकी हेल्प से कोई भी कंसेप्ट लगता है प्रॉब्लम आ रही है, कोई रिजल्ट समझ में नहीं आता तो आप लिख सकें, समझ सकें। एंड जो क्लास नोट्स हैं वो अलग से मिलने वाले हैं आपको, जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी में आपको मिलने वाले हैं। तो दो तरह के नोट्स, एक तो आपको बोर्ड पे जो हमने लिखा है that is fully clarity notes आपको मिलने वाले हैं, साथ ही साथ जो हमने आपको हैंड रिटन नोट्स हैं वो अलग से आपको, या बुक्स की जहाँ पे हमने आपको जो थ्योरम समझाई है वो आपको अलग से मिलने वाली है, ताकि आपको समझने में, आपको एग्जाम में लिखने में कहीं भी कोई भी गलती के चांस ना हो। हमारा प्रयास है कि आपको जो एमएससी मैथमेटिक्स के लिए जो एडवांस अलजेब्रा है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस है, टोपोलॉजी है, डिफरेंशियल इक्वेशन है, फ्लूइड मैकेनिक्स है, कोई भी सब्जेक्ट आप लेके चलें, आप क्लैरिटी से समझ सकें, आप क्लैरिटी से कंसेप्ट को यूज करके आपका जो स्कोर है वो भी रहे और आपको एक अगेन कि नॉलेज बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। यदि आप कल को किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जाते हैं तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रिजल्ट आपका डेट विल बी आपकी नॉलेज आपके साथ रहने वाली है, आपकी जो स्कोर है that will be by product हमेशा रहेंगे और हमेशा रहने वाले हैं। तो समझ के करें, प्रैक्टिस करें, ए टू जेड रिजल्ट है जो that is very easy. And जो हम बात करें सिलो की थ्योरम के बारे में, group theory के बारे में, डेट इज सो अमेजिंग, आप समझने वाले हैं, that is you are going to enjoy the wonderful concept on these subjects. तो प्रैक्टिस कर लेके देखें और आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है, कहीं भी कोई क्वेश्चन है, हमें जरूर शेयर करें ताकि हमारी टीम आपकी हेल्प कर सके। तो अगेन खुश रहें और अपने फ्रेंड्स को इन वीडियो शेयर करें ताकि वो भी आगे बढ़ सकें। तो again thank you friends with us, keep enjoying mathematics. Thank you friends.